सोशल मीडिया प्लाट्फॉर्म एक्स पर कुछ यूजर्स ने की तक्नीकी दिक्कत के शुकार टिकनॉलोजी से जुड़ी ऐसे ही हर एक जरूरी ख़बर को चानने के लिए आए सीधे चलें डिजिटिल का लिए हवर है कि सैमसंग 18 अक्टूबर को भारत में अपना एक और स्मार्टफॉन लांच करेगा इसका नाम गैलक्सी AO5S है कहा जा रहा है कि एक बजट स्मार्टफॉन है जिसकी कीमत 15,000 रुपई से कम होगी पहले स्मार्टफॉन को मलेशिया में लांच किया गया था भार समेट दुनिया भर में आपता की जोखिंग कम करने को लेकर इंटरनाशनल डे फॉर डिजास्टर रिडक्शन मनाए गया इसी मौके पर हिमास्टर प्रदेश के शिमला में तीन दिरों की प्रदशनी लगाए गई जिसका उधगाटन मुख्यमंत्रे सुक्विंदर सिंग सुखु ने किया इसमें आपता से निपटने के लिए अलग-अलग नई नई तक्निकों और उपकरणों को दिखाया जा रहा है तीन दिनों तक चलने वाली स्प्रदशनी में SDRF, Home Guard, मौसम विभाग और दमकल विभाग समेत कई महकमें भाग ले रहे हैं खबर है कि Amazon भारत में अपनी सेटलाइट पर आधारित इंटरनेट सेवा लॉंच कर सकती है कहा जा रहा है कि इसको लेकर कमपनी ने अलग-लग सरकारी विभागों में लाइसेंस के लिए आवेदन करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है इस सेवा का मकसद ग्रामीन और दूर दरास के लागों तक इंटरनेट पहुंचाना है